एलो वेलकम बैक गाइज टू मॉईंटिके दोस्तों क्या आपको पताएगे हर दिन कितने सारे गैजट्स इंवेंट होते हैं अकर नहीं पता तो हम आपको बता देते हैं कि हर दिन काफी सारे गैजट्स बनाए जाते हैं जिनके बारे में एक बार बताना शुरू करो तो शायद ही कभी खतम कर पाओ तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए उनी में से कुछ गैजेट्स चुन कर लाएं हैं दोस्तो इस एक स्टुडेंट लाइफ में इंपोर्ट रिपार बनाया गया है जो कि देखने में तो एक किताब की तरह लगता है लेकिन उसके अंदर पन्य नहीं बलकि रोशनी निगलती है दोस्तो इस लाइम्ब को आप ठीक हे किताब की तरह खोल सकते है और बंद भी कर सकते हैं दोस्तों ये 360 degree fold और open हो जाता है और इसमें warm white LED light लगी है जो आपके आखों के लिए बहुत ही ज्यादा comfortable होती है इस lamp को आप micro USB charger से charge कर सकते हैं एक बार full charge करने पर ये 8 घंटे तक अराम से चलता है इसे आप description में दियेगे link से 1300 रुपे में Amazon से purchase कर सकत हैं दोस्तों नबर टू वाव क्यूब दोस्तों रुबी क्यूब तो हम सब ने solve किया है बले ही कभी पूरा solve ना कर पाए हो मगर इतना तो हम सब को पता है कि एक बार जब हमारे हाथ में क्यूब आ जाता है तो उस से solve करने में मज़ा बहुत आता है अगर आपको भी रुब क्यूब नहीं बल्कि वाव क्यूब सोल्व करें दोस्तों वाव क्यूब रुबी क्यूब कर डिजिटल वर्जन है या यू कहें कि स्मार्ट वर्जन है वाव क्यूब में आपना सिर्फ कलर पजल सोल्व कर सकते हैं बल्कि डिजिटल पजल गेम भी सोल्व कर सकते हैं आप फोन से connect करके game को display कर सकते हैं और उसे cube में solve कर सकते हैं दोस्तो वाव cube में आपको 24 display screen मिलती हैं जिसमें आप अपने phone का सब कुछ display कर सकते हैं नमबर 3 rocket air portable AR glasses दोस्तो ये है rocket air portable AR glasses with voice control AI दोस्तो इसे देखकर आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि आखिर ये है क्या चीज़ मगर दोस्तो जब आप जानेंगे कि ये काम क्या करता है तो आपके होश उड़ जाएंगे दरसल इसका काम movies और digital gaming experience में चार चान लगानेगा है वैसे तो ये एक चस्मा लगता है मगर जब आप इसे पहनते हैं तो आपके सामने एक बड़ा सा screen नजर आने लगता है जहां movie या और कोई भी वीडियो गेम खेल सकते हैं आपको ऐसा लगेगा कि आप TV स्क्रीन पर movie देख रहे हैं या वीडियो गेम खेल रहे हैं मगर आपके सामने कोई भी screen नहीं होगी आपने सिर्फ वो चस्मा पहना होगा दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि इसका क्या काम है आपको बता दे कि ये आपकी daily life के लिए काफी usable है खासकर तब जब आपको crafting का शोक हो ये एक heat gun है इसका मतलब कि इसमें गरम हवा निकलती है जिसका temperature 600 और 80 degree Fahrenheit तक पहुँच जाता है और इसमें आपको stand भी मिलता है तो इसे आप stand पर खड़ा करके आपने दोनों हाथों को free करके आराम से कोई भी काम कर सकते है चलिए आपको बताते हैं कि ये काम कैसे आता है दोस्तो इसका इस्तेमाल आप किसी भी चीज़ को पिखलाने के लिए कर सकते है या फिर किसी भी चीज़ को ब्रकार वायर को जोइंट कर सकते है और पैंटिंग को सुखाने के लिए कर सकते हैं अब आप ही अंदाजा लगाईए कि इससे आप क्या क्या को तक कर सकते हैं नमबर फाइव क्लीर क्रिसकेंट 3 दूस्तो टेबल पर रखे इस गैजट को देखकर आपको लग रहा होगा कि ये कोई शोपीस है क्योंकि इसकी डिजाइनिंग काफी खूपसूरत है मगर ये एक 3D स्मार्ट स्पीकर है इसमें 3 लिस्पिंग मोड है जैसे की स्टेरियो मोड इसमें आपको बहुत दूर तक सेम साउंड से म्यूजिक सुनाएगा नेक्स्ट 3D मोड 3D मोड में आपको हाइड डेफिनेशन ओडियो मिलेगा जिसमें वोल से टेकरा कर साउंड नहीं आएगी और साउंड में किसी भी तरह की रिफ्लेक्शन सुनने को नहीं मिलेगी आप इसे गोगल ऐसे स्टेंड के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं दूस्तो ये एक पोर्टेबल माइक्रोफोन है जिसे आप आईफोन या आईपैड में लगा कर साउंड रिकोड कर सकते हैं इसकी डिजाइनिंग काफी सोथ समझ कर की गई है इसमें डोल ट्रेक स्टेरियो कंडेंशन माइक्रोफोन लगा हुआ है जो 180 डिग्री एंगल तक रोटेट हो जाता है इसमें तीन मोड्स हैं जिनने आप अपने अकोर्डिंग एड़जस्ट कर सकते हैं आप देख सकते हैं कि कैसे इसे फोन में लगा कर ये लड़का गिटार बजा रहा है इससे इसका वीडियो तो रिकॉर्ड होई ही जाएगा साफ में अच्छी क्वालिटी में साउंड भी रिकॉर्ड हो जाएगा अपने गानी को रिकॉर्ड करने के लिए इसे किसी भी माईक्रोफोन की जरूरत नहीं पड़ती दोस्ते ही माइक्रोफोन एमाजोन पर अवेलेबल है नमबर सावन रोकेट बस प्रो ये है एक लाइट वेट गेमिंग माउस इसे खास उनके लिए बनाया गया है जो PC में गेम खेलते हैं इस माउस से उन्हें गेमिंग में काफी अच्छा एक्सपिरियंस मिलेगा और इसके लाइट का भी कोई जवाब नहीं काफी कूल लाइट के साथ ये गिलो करता है दोस्तो नमबर एट रेंगर 1000 मल्टी फंक्शनल पोर्टेबल बैकपैक पावर स्टेशन दोस्तो पावर स्टेशन सुनके आपको लग रहा होगा कि ये कोई इलेक्ट्रोनिक पावर सप्लाय है लेकिन भला ये पोर्टेबल बैकपैक में ये कैसे हो सकता है जी हाँ दोस्तो हैरान करने वाली बात तो है इस बैकपैक में आपको पूरा का पूरा पावर स्टेशन मिलेगा जिसे आप कहीं भी पीछे कंदे पर टांग सकते हैं और अपने फोन, लैप्टोप, ड्रोन, कैमरा और ई-बाइक सब कुछ चार्ज गर सकते हैं और इलेक्ट्रिक ग्रिल्स, स्पीकर, मिनी व्रिज, कोफी मेकर और भी कई सारे गैजट्स चला सकते हैं इसके रहते आप जंगल में भी इन गैजट्स को चला सकते हैं जहां आपको इलेक्ट्रिसिटी का नाम भी सुनने को नहीं मिलता दोस्तों ये बैग सिर्फ पावर स्टेशन नहीं है आपको इसमें सामान रखने के लिए भी जगा मिलती है इसके पीछे की साइड आपको एक बैग मिलता है जिसमें आप अपना सामान रख सकते हैं ये पावर स्टेशन इतना भारी भी नहीं है इसे आप आराम से पीट पर टांग कर ट्रैवल कर सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों ये थे आज के हमारे कूल ओसम गैजट्स आपको इन मेंसे सबसे अच्छा गैजट कौन सा लगा हमें कोमेट सेक्षन में जरूर लिखिएगा दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करिएगा और इस चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल मत बोलिएगा क्योंकि हम ऐसे ही गैजट्स वीडियो बनाते रहते हैं और बनाते रहेंगे तो आज किस वीडियो में बस इतना ही हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई